हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब फ्रेंड? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं फ्रेंड अभी अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ अभी दोपहर से। तो दोपहर में अभी मैं तैयार कर रही हूँ फ्रेंड दोपहर का खाना, लंच। तो मैं आज लंच में बनाने जा रही हूँ बैगन का भरता। देख सकते हैं ये है बैगन। ये जो भाटा होता है कल्याणी भाटा, बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड इसका भरता। इसमें बीज कम होना चाहिए तो बहुत अच्छा बनता है। तो ये देखिए, इसके मैं पहले ऐसे चीरा लगा कर देख लेती हूँ कि कुछ कीड़ा वगैरह या फिर सड़ा वगैरह तो नहीं है, क्योंकि अगर हम इसे भून लेंगे तो हमको पता नहीं चलता है। तो इसीलिए मैं इसको ऐसे ही चीरा लगा के इसे मैं देख लेती हूँ। तो आर पार इस टाइप से चीरा लगाती हूँ दो साइड से, मतलब चार चीरा लग जाता है, जिससे कि हम पूरे बैगन को आसानी से हमको देख सकते हैं। अगर वो ख़राब है या कीड़ा वगैरह है तो हम उसे यूज़ में नहीं लेते हैं। और देखिए इसमें एकदम साफ़ है, बिल्कुल भी कीड़ा वगैरह नहीं है, बीज भी कम है, क्योंकि बैगन के भरता में फ्रेंड बीज अगर कम हो तभी टेस्टी लगता है। और अगर बीज है तो इसे भुनने के बाद बीज को आप अलग करके फेंक दीजिए और सिर्फ इसका गुदा को ही यूज़ कीजिए, क्योंकि बैगन का जो बीज है वो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता। उसे बोलते हैं कि पचने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो बीज वाले बैगन अगर है तो बीज को आप साइड कर दीजिए। तो इसमें तेल लगा के मैं इसे भून लेती हूँ, ऐसे ही तेल में तेल लगा के इसे गैस पे। अगर आपके पास चूल्हा या सिगड़ी है तो उसमें आप भून लीजिए, बहुत टेस्टी बनता है। मैं भी एक बार इसे सिगड़ी में बनाई थी फ्रेंड्स, तो वो वाला वीडियो मैं डाली भी हूँ, आप देख सकते हैं बैगन का भरता मेरी जो पुरानी वाली recipe है उसमें मैं सिगड़ी में भून के बनाई थी और एक उसका अलग recipe है। और इसी में मैं लहसुन को भी डाल देती हूँ और थोड़ा सा हरी मिर्च को भी डाल देती हूँ। ये जो चीरा लगाई हूँ वहीं अंदर में, जिससे कि हमारा लहसुन भी थोड़ा सा अच्छे से भून जाएगा और उसका जो फ्लेवर है वो बैगन में आ जाएगा। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अगर लहसुन को हम ऐसे डाल देते हैं। छील के इसे डाली हूँ फ्रेंड, अगर चाहो तो छील सकते हो, नहीं तो आप छिलका समेत भी डाल सकते हो। छिलके को बाद में निकाल सकते हो फिर उसे पकने के बाद, जैसे आपकी इच्छा। और इसे अच्छे से दोनों साइड से भून लेना है। ऐसे ही यहाँ पर टमाटर को मैं भून के डालूँगी, क्योंकि टमाटर को अगर हम भून के डालते हैं तो और अच्छा टेस्ट आता है। तो हरी मिर्च भी डाल देती हूँ इसमें। अगर आप लाल मिर्च डालना चाहते हैं तो लाल मिर्च को भी आप डाल सकते हो। क्या है इसमें एक साथ हमारा बैगन और लहसुन और जो मिर्ची है वो अच्छे से भुन जाता है और बहुत जल्दी बनने वाला डिश होता है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको भून कर रख लीजिए, भी जब भी आपके पास टाइम है तो आप बाद में भी बना सकते हैं। भुना हुआ अगर बैगन है तो जैसे कभी-कभी शाम के टाइम भी बना सकते हैं, इसको भून के रख लीजिए। मतलब एकदम जल्दी बनने वाला ये जो बैगन का भरता है बहुत जल्दी बनता है और बहुत टेस्टी भी लगता है खाने में।
इसे बच्चे भी आसानी से खा लेते हैं, अगर वो बैगन नहीं खाते हैं तो भरता को ज़रूर खा लेते हैं। मेरा बेटा भी बैगन का भरता को खा लेता है और बैगन जब सब्जी में डालती हूँ तो उसे अलग कर देता है, नहीं खाता है। और बैगन का भरता को वो बैगन का चटनी समझ के खाते जाता है, मतलब एकदम पेस्ट जैसे बन जाता है तो उसको पता नहीं चलता है और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा लगता है इसका। और चाहो तो इसको उबले हुए आलू के साथ भी आप मैश कर सकते हो, चोखा बना सकते हो या ऐसे बैगन को भून के तो भी बहुत अच्छा लगता है ये, जिसका जो टेस्ट है। तो ठंडा होने पे हम इसका छिलका उतार लेते हैं। अगर हम इसे चूल्हे में या फिर सिगड़ी में भून के बनाते हैं तो इसका जो स्वाद है बहुत ही अच्छा स्वाद आता है, एक अलग ही फ्लेवर देता है। लेकिन अभी ये मेरे पास भी सिगड़ी नहीं है अभी और चूल्हा भी नहीं है। मैं पहले मेरे पास था एक सिगड़ी तो मैं उसमें बनाई थी, कोयला वाला सिगड़ी जो था, पत्थर कोयला वाला सिगड़ी, तो बहुत अच्छा बना था, एकदम अच्छे से पक जाता है बैगन जो है उसमें, अगर हम बैगन को उसमें भूनते हैं तो। तो आसानी से निकल जाता है। वैसे इसका जो छिलका है, बस इसे ठंडा कर लीजिए, फिर इसका जो छिलका है वो आसानी से हम निकाल सकते हैं। देखिए इसमें हम जो तेल लगाए रहते हैं ऊपर में, इसी कारण से हमारा जो छिलका है वो अच्छे से निकल जाता है। इसीलिए बैगन या फिर हम टमाटर कोई भी चीज़ को अगर हम ऐसे भूनते हैं गैस पे या चूल्हा या जिसमें भी, तो उसमें आप तेल लगा लीजिए फिर भूनिए, तो इसका जो छिलका निकालने में आसानी होता है। तो ये देखिए लहसुन और मिर्च भी मेरा पक गया है और टमाटर को भी मैं यहाँ पर दो टमाटर हैं उसे भी भून लेती हूँ। और ये देखिए टमाटर भूनने के बाद उसका छिलका निकाल के उसे कट कर ली हूँ। अब हम बनाएंगे बैगन का भरता। तो देखिए तेल गरम करने रख दी हूँ और जो लहसुन और मिर्ची डाले थे उसे भी हम कट कर लेते हैं छोटे टुकड़ों में, और एक प्याज कट कर लेते हैं। और अगर आपके पास प्याज Bhaji है तो कम से कम प्याज Bhaji आप थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में ले लीजिए, कम से कम सौ ग्राम प्याज Bhaji आप ले सकते हो। और मटर है तो मटर ले लीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर हम प्याज Bhaji डाल के जब भरता बनाते हैं तो इसका जो टेस्ट है बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मेरा जो पुरानी recipe है फ्रेंड, उसमें मैं प्याज Bhaji वाला बनाई हूँ, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो मेरा तेल गर्म होने पे मैं इसमें जीरा और हींग डाल देती हूँ। जीरा और हींग डालने से इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। चाहो तो आप यहाँ पर मीठा पत्ती भी डाल सकते हो, बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और प्याज को डाल देती हूँ। अगर आप प्याज पसंद नहीं करते तो ज़रूरत भी नहीं है फ्रेंड, बिना प्याज का भी बहुत टेस्टी बनता है।
तो ये प्याज को हम भून लेते हैं और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा, इसमें अगर आप मटर डालना चाहो तो मटर डाल सकते हो फ्रेंड्स, या फिर राहेर या तुअर जो होता है हरा तुअर वो भी डाल सकते हो, और नहीं तो यहाँ पर आप तिवरा जो होता है बटकर उसको भी डाल सकते हो फ्रेंड। तो मैं यहाँ पर बटकर डालूँगी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ हल्दी पाउडर फ्रेंड्स, और उसे थोड़ा देर भुनने के बाद जो लहसुन और मिर्च मैंने काट के रखे थे फ्रेंड उसे भी डाल देते हैं। और टमाटर जो उबाल मतलब सॉरी जो भून के जो टमाटर हमने तैयार किया था उसे भी डाल देते हैं यहाँ पर। और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा जो तीवरा बटकर जो होता है फ्रेंड उसे डाल दीजिए, और चाहो तो प्याज डालने के बाद भी आप डाल सकते हो, और नहीं तो यहाँ पर भी आप डाल सकते हो, धीरे से पक जाता है। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल देती हूँ लाखड़ी या तीवरा जिसे बोलते हैं फ्रेंड, उसे डाल देती हूँ, जिससे वो धीरे से पक जाएगा। चाहो तो प्याज डालने के बाद भी हम डाल सकते हैं, उसे भून सकते हैं, पर मैं थोड़ा सा उसे भूल गई थी फ्रेंड, इसलिए अभी डाली हूँ, तो भी ये पक जाएगा। आप चाहो तो प्याज डालने के बाद डाल दीजिए और उसके बाद टमाटर वगैरह को डाल दीजिए और उसे अच्छे से भूनिए। और उसके बाद जो बैगन हमने रखा है फ्रेंड उसे डाल देंगे मैश करके। डंडी को अलग निकाल दी हूँ और बाकी बैगन को मैं मसल ली हूँ हल्का सा, और उसे इसमें डाल दीजिए और उसे अच्छे से पकने दीजिए। तो बैगन का भरता बहुत टेस्टी बनता है और बच्चे बड़े सभी वर्ग को बहुत पसंद आता है। और यहाँ पर डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक, और स्वाद अनुसार नमक डालने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा चाहो तो आप यहाँ पर गरम मसाला अगर पसंद करते तो आप डाल सकते हो, और नहीं तो ये तो ऐसे ही बहुत टेस्टी लगता है, आपको और ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। और बस हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और मिर्ची पाउडर बस डाल दीजिए फ्रेंड, और बाकी कुछ मसाला डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बहुत टेस्टी और यम्मी बनता है ये जो बैगन का जो भरता होता है। और इसे अच्छे से थोड़ा देर पकाइए, भूनिए, जिससे कि जो सभी टमाटर वगैरह का जो टेस्ट है वो अच्छे से एक दूसरे में आ जाए। और लास्ट में आप दाल डाल दीजिए इसमें कटी हुई हरा धनिया, तो धनिया पत्ती डाल दीजिए और थोड़ी देर बाद आप गैस को बंद कर दीजिए। आपका बैगन का भरता बन के तैयार है। तो बहुत टेस्टी बनता है फ्रेंड। तो ये हो गया मेरा दोपहर का, आज का दोपहर का लंच फ्रेंड। और शाम को हम लोग आज जा रहे हैं फ्रेंड, एक फंक्शन में जा रहे हैं, एक गृह प्रवेश है तो वहीं जा रहे हैं। तो मैं वहाँ का आपको थोड़ा सा व्यू दिखाऊंगी, आप ज़रूर लास्ट तक वीडियो देखते रहिए।
तो ये देखिए फ्रेंड, हम लोग निकल गए हैं जाने के लिए और हम लोग जा रहे हैं सिमगा, सिमगा गांव जा रहे हैं फ्रेंड। सिमगा जहाँ पे मेरी एक बहन है फ्रेंड, वहाँ उसका गृह प्रवेश है, तो वहीं हम लोग जा रहे हैं। तो देखिए रास्ते में गिफ्ट वगैरह पैकिंग करा रहे थे, तो यहीं पर हम लोग यहीं पर कुछ चश्मा वगैरह देख रहे थे। मेरे बेटे को बोल रही थी ये वाला चश्मा ले ले, पर वो नहीं लिया, कबीर सिंह वाला कुछ चश्मा है बता रहे थे। तो ये देखिए बहुत सारा चश्मा है, तो वही पसंद हम लोग भी कर रहे थे फ्रेंड। और उसके बाद हम लोग पहुँचे, हम लोग को लेट हो गया था फ्रेंड, क्योंकि मेरे मिस्टर जो है ड्यूटी से आते आते लेट हो गया था। उसके बाद हम लोग वो प्रोग्राम में गए तो बहुत सारे लोग, तो उस लेट हो चुका था फ्रेंड हम लोग को तो जाने में। तो ये देखिए ये चश्मा भी हम लोग ट्राई कर रहे थे फ्रेंड, कैसा लग रहा है बताइएगा। ये मेरा बेटा ये वाला चश्मा ख़रीदा है। और उसके बाद हम लोग आए हैं फंक्शन में, तो बहुत सारे मेहमान तो चले गए थे, कुछ मेहमान थे तो हम लोग में। तो ये छोटी वाली गुड़िया जो है, मेरा बेटा बड़ा है तो उसका पैर छू रही है। तो हम लोग में chhattisgarh में ऐसा कल्चर होता है, अपने से छो-, छोटे जो रहते हैं अपने से बड़े का पैर वगैरह छूते हैं, हम लोग भी छूते हैं। तो ये भैया है इसलिए बड़ा है और ये पैर छू रही है। और यहाँ पर मेरा बेटा इन लोग का पैर छू रहा है, ये उसकी मौसी है और वो जो बैठी वो मामी लगेगी। तो मामी लोग का पैर नहीं छूते हैं, मामी लोग अब भांजे या भांजी लोग का पैर छूते हैं हमारे कल्चर में। तो ये था आज का छोटा सा vlog फ्रेंड, I hope आपको अच्छा लगा होगा। और वीडियो मैं नहीं बना पाई थी, सॉरी फ्रेंड, तो ज़रूर बताइएगा कैसा लगा।